नमस्कार मित्रों, डॉक्टर sanjeev bhanawat के इस चैनल में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस की आपको हार्दिक शुभकामनाएँ। 21 मई अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस। चाय का हमारे जीवन में कितना महत्व है यह आप हम सभी जानते हैं। खाली बैठे हैं, चलो यार चाय हो जाए। कोई मित्र आए, चलो यार चाय हो जाए। मीटिंग है, उसकी समाप्ति के बाद चाय के लिए सभी लोग प्रतीक्षा करते हैं। किसी सेमिनार, कॉन्फ्रेंस का निमंत्रण मिला है, कार्ड में लिखा रहता है हाई टी की व्यवस्था है। जीवन क्या क्या कभी कोई ऐसा क्षण है जब चाय की तलब न उठती हो या चाय सर्व नहीं की जाती हो? टी पार्टी का आयोजन, रिटायरमेंट है तो टी पार्टी, किसी का वेलकम है तो टी पार्टी। चाय लगता है हमारे जीवन का एक अभिन्न हिस्सा बन गई है, भला हो भी क्यों ना। जब हम चाय के इतिहास की बात करते हैं तो अनेक तरह की कथाएँ प्रचलित हैं, लेकिन जो सर्वमान्य या बहुप्रचलित किंवदंती है वो यह है कि लगभग 2700 बीसी ईसा पूर्व चीन के तत्कालीन शासक शैन नुंग अपने सैनिकों के साथ एक बगीचे में बैठे हुए थे। वहाँ पर गर्म पानी था और उस गर्म पानी में ऊपर से कुछ पत्तियाँ गिर गईं। पानी का रंग बदल गया, पानी में महक आने लगी और बड़ी स्वादिष्ट भी लगी। बस यहीं से चाय की उत्पत्ति मानते हैं और चाय का आविष्कार हो गया। किसने सोचा था कि चीन से जो यात्रा शुरू हुई है वो पूरी एक वैश्विक आंदोलन में, चाय के आंदोलन में बदल जाएगी। जी हाँ, आज शायद ही दुनिया का कोई ऐसा देश हो जहाँ चाय की उपलब्धता न हो, और चाय भी एक नहीं कई प्रकार की, lemon tea, herbal tea, masala tea. अरे चाय में अदरक डाल दीजिएगा, मजा आ जाएगा। थोड़ी सी इलायची भी मिल जाए तो क्या कहने। किसी को थोड़ा जुकाम हो गया, अदरक की चाय पी लीजिए। खांसी हो गई, अदरक इलायची की चाय पी लीजिए। तो चाय में अब तो हम औषधि गुण भी तलाशने लग गए हैं। तो चाय तो ऐसा लगता है हमारे जीवन का अविभाज्य हिस्सा हो गया है। चाय दिवस मनाने की परिकल्पना संभवतः हिंदुस्तान की ही है। मुख्य रूप से जो ट्रेड आंदोलन था चाय को लेकर के, या यूँ कहूँ कि चाय श्रमिकों के अधिकारों को लेकर के, चाय के उत्पादन और खपत को लेकर के, चाय बागान में जो लोग काम कर रहे हैं, उनके मानवीय अधिकारों, कार्य स्थितियों पर कहीं ना कहीं संवाद करने के लिए, विचार करने के लिए, उनकी रक्षा करने के लिए चाय दिवस मनाने की शुरुआत होती है। 15 दिसंबर 2005 से जो ये यात्रा शुरू होती है, इसमें मुख्य रूप से अफ्रीकन और एशियाई देशों का सहयोग मिलता है। और बाद में जब एक प्रस्ताव रखा गया 21 दिसंबर 2019 को फ़ूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ जिसे कहते हैं, ये यूएन की ही एक यूनिट है। इसने विचार विमर्श किया और अंततः यूएनओ की महासभा ने भी इसे स्वीकार किया है। 21 दिसंबर 2019 को यह प्रस्ताव स्वीकृत होता है और बाद में यह तय किया गया कि 21 मई को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया जाएगा। वस्तुतः चाय दिवस मनाने के पीछे, जैसा मैंने आपसे कहा कि मूल धारणा यही रही है कि हम चाय बागान में काम करने वाले श्रमिकों के अधिकारों की रक्षा कर सकें। इसी के साथ चाय के पीछे एक पूरा का पूरा एक सांस्कृतिक इतिहास है, उसकी आर्थिक सामाजिक आवश्यकताएँ हैं। आज कितने ऐसे छोटे मोटे व्यक्ति हैं जिनका चाय के आधार पर आजीविका चल रही है। वस्तुतः चाय ने जैव विविधता की रक्षा की है। जलवायु परिवर्तन और जलवायु संरक्षण की दिशा में भी कहीं अपना एक महत्व दिया है। हमारे देश की जहाँ तक हम बात करें तो जो नॉर्थ ईस्ट जो एरिया है, वहाँ चाय की खपत बहुत होती है। चाय भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र से लेकर उत्तरी म्यांमार और दक्षिण पश्चिम चीन के क्षेत्रों में बहुतायत से होती है और अब तो ये एक ग्लोबल टी के रूप में प्रसिद्ध हो गई है। चाय मुख्य रूप से एक पौधे से बनती है। चाय की जो पत्ती है, जिसका नाम है कैमलिया साइनेसिस। चाय कैमलिया साइनेसिस नाम के एक पौधे से निकली हुआ एक पेय पदार्थ है, जिसकी अपनी एक सांस्कृतिक विरासत के साथ साथ औषधीय गुण भी हैं और उसमें स्वास्थ्य लाभ की भी परिकल्पना है। तो एक तरह से यह आंदोलन खेत से कब तक की यात्रा का आंदोलन है। खेत से निकली हुई चाय की पत्ती आपके घर में आते आते कप में एक स्वादिष्ट पेय पदार्थ के रूप में कहीं प्रफुल्लित करती है। आप कहीं उदासी फील कर रहे हैं, किसी तरह का रोमांच है, खुशी है, तो चाय की तलब सहज रूप से उठती ही है। और चाय से बड़ा आतिथ्य आज के दौर में कौन सा होगा। मेहमान आते हैं तो हम चाय से ही उनका अमूमन स्वागत सत्कार करते हैं। तो आइए इस अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस के ऊपर हम विभिन्न प्रकार की चाय का स्वाद लें, घर में बनाएं, पास में किसी रेस्टोरेंट में जाकर के हम उस चाय के विभिन्न प्रकार के स्वाद को आ, उसका आनंद उठाएं। चाय को लेकर के चाय को लेकर के जो सोशल मीडिया है उस पर अपनी पोस्ट शेयर करें, चाय पे चर्चा करें और चाय के साथ ही चाय की चर्चा पे ही न जाने कितनी योजनाएं बन जाती हैं, कितनी भविष्य की संभावनाओं को हम तलाश लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस की आप सभी मित्रों को हार्दिक शुभकामनाएं। इस अनुरोध के साथ कि हमारे शैक्षिक अभियान को आगे बढ़ाने के लिए आप हमारे इस चैनल को शेयर करें, लाइक करें, टिप्पणियां करें, सब्सक्राइब करें। एक बार पुनः आप सभी को चाय दिवस की शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।